दोस्तों, आज के video में मैं आपको गदर 2 फिल्म की पूरी कहानी के बारे में बताने वाला हूं। इस फिल्म को आपको देखकर मजा आ जाएगा। दोस्तों, ये फिल्म आपको जोश और उमंग से भर देगी, क्योंकि इस फिल्म में आपको कमाल के डायलॉग और सनी देओल की बेहतरीन एक्टिंग देखने को मिलती है। लेकिन दोस्तों, जहां जहां उत्कर्ष शर्मा की एंट्री होती है वहां वहां पर फिल्म कमजोर पड़ जाती है। यानी आप कह सकते हैं कि उत्कर्ष शर्मा की एक्टिंग में उतना दम नहीं है। लेकिन दोस्तों, फिर भी आपको मूवी देखकर मजा आ जाएगा और यदि आप टिकट लेकर मूवी देखते हैं तब तो आपकी बल्ले बल्ले हो जाएगी, क्योंकि क्राउड में मूवी देखने का मजा ही कुछ और होता है। और दोस्तों, गदर 2 फिल्म की कहानी को पहली वाली गदर फिल्म से जोड़कर ही बनाया गया है, इसलिए इस फिल्म को देखने का मजा और भी बढ़ जाता है। तो दोस्तों, आप देखते रहिए bollywood angle को। फिल्म की कहानी के अंत में मैं आपसे फिल्म से जुड़े कुछ सवाल पूछूंगा जिनके आपको जवाब देने हैं, तो इसलिए आप कहानी को ध्यान से सुनना और समझना। तो चलिए दोस्तों, अब हम कहानी को शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस फिल्म की कहानी को पहली वाली गदर फिल्म की कहानी से जोड़कर ही बनाया गया है। अगर आपने पहली वाली गदर फिल्म नहीं देखी है तो उसका थोड़ा सा रिकैप मैं यहाँ पर बता देता हूँ। गदर के पहले पार्ट में सनी देओल यानी तारा सिंह एक मुस्लिम लड़की यानी सकीना को उस समय के हुए दंगों से बचाकर उसे अपनी पत्नी बना लेता है और कुछ समय बाद सकीना को पता चलता है कि उसके अब्बू अभी भी जिंदा हैं, इसलिए वो पाकिस्तान उनसे मिलने के लिए चली जाती है। और जब सकीना को वहां से आने नहीं दिया जाता तब सनी देओल यानी तारा सिंह उसे पाकिस्तान से वापस लाने का फैसला लेता है। और फिल्म के आखिर में अशरफ अली यानी अमरीश पुरी अपनी गलती को मानते हुए तारा सिंह को सकीना समेत हिंदुस्तान वापस भेज देते हैं। अब इस फिल्म के अगले भाग में यानी गदर 2 में अशरफ अली को तारा सिंह को पाकिस्तान से भगाने के जुर्म में उसे फांसी दे दी जाती है और इसके पीछे हामिद इकबाल का हाथ था और ये कोई और नहीं बल्कि पाकिस्तान का जनरल ऑफिसर है और इसके सगे संबंधी भी गदर फिल्म के पहले भाग के दौरान दंगों में मारे जा चुके थे, इसीलिए वो भारत से कुछ ज़्यादा ही नफरत करता है। और तारा सिंह का तो नाम सुनकर ही वो बौखला जाता है, क्योंकि उसे लगता है कि तारा सिंह ने सकीना को पाकिस्तान से ले जाकर पाकिस्तान के मुंह पर कालिख पोत दी है। लेकिन जो भी हो, तारा सिंह ने कालिख तो पोत ही दी थी, लेकिन अब तारा सिंह अपने ट्रकों की मदद से आर्मी के सामान को लाने ले जाने का काम करता है। फिर उससे कर्नल रावत कहते हैं कि लगता है कि इस बार जंग होकर ही रहेगी, इसीलिए हमें पहले से ही तैयार रहना होगा। और इस वजह से वो तारा सिंह से मदद मांगते हुए कहते हैं कि हो सकता है इस बार उन्हें बहुत सारे ट्रकों की जरूरत पड़े। फिर तारा सिंह कहते हैं कि हिंदुस्तान के लिए वो हमेशा तैयार हैं। फिर तारा सिंह की फैमिली को दिखाया जाता है जिसमें जीते अब बड़ा हो चुका है, लेकिन उसका मन पढ़ाई में तो बिल्कुल भी नहीं लगता, क्योंकि वो एक एक्टर बनना चाहता था, लेकिन तारा सिंह उसे एक ऑफिसर बनाना चाहते थे। इसके बाद कर्नल रावत का तारा सिंह के पास कॉल आता है और वो तारा सिंह को बताते हैं कि दुश्मनों ने हमारे ऊपर हमला कर दिया है, लेकिन परेशानी वाली बात यह है कि उनके असला बारूद खत्म होने वाले हैं, इसलिए तुम्हें ट्रकों की मदद से हथियार उनके पास पहुंचाने होंगे। अब यहाँ पर एक सोल्जर को डाउट होता है कि क्या तारा सिंह ये सब कर पाएगा। तब तारा सिंह उससे कहता है कि दुश्मनों से पूछो कि तारा सिंह कौन है। इसके बाद तारा सिंह अपने साथियों के साथ मिलकर सैनिकों तक असला बारूद पहुंचाने लगता है। अब दुश्मनों से भिड़ते हुए कई ट्रक वहां तक नहीं पहुंच पाते, लेकिन तारा सिंह का ट्रक सोल्जरों तक पहुंच जाता है। लेकिन जंग होते देख तारा सिंह भी इस लड़ाई में शामिल हो जाता है और सभी आगे बढ़ते हैं। लेकिन ये उनकी चाल थी जिस वजह से भारत के काफी सारे जवान मारे जा चुके थे। अब पता चलता है कि तारा सिंह को उसके लोगों के साथ पाकिस्तान में बंधक बना लिया गया है। काफी दिनों तक ढूंढने पर भी ये पता नहीं चल पाया था कि तारा सिंह कहां पर है, लेकिन जांच पड़ताल से पता चलता है कि तारा सिंह पाकिस्तान की जेल में कैद है और इस सदमे को सकीना बर्दाश्त नहीं कर पाती है, जिसकी वजह से सकीना का काफी बुरा हाल हो जाता है। इसलिए अब जीते निर्णय लेता है कि वो पाकिस्तान जाकर अपने पिता को वापस लेकर आएगा और इसीलिए जीते अपनी माँ के पास एक चिट्ठी को छोड़ते हुए अपना नकली वीजा और पासपोर्ट बनवाकर पाकिस्तान में घुस जाता है। अब जीते सबसे पहले गुल्लू से मिलता है, जो तारा सिंह का दोस्त था। उसकी मदद से ही जीते को ये पता चल पाता है कि तारा सिंह और उसके साथी पाकिस्तान के कोट लखपत जेल में बंद हैं और वहां तक पहुंचने के लिए जीते को वहीं नौकरी करनी होगी और उस नौकरी को पाने के लिए मुस्कान को पटाना होगा, क्योंकि मुस्कान ही वो लड़की है जो बिरयानी बनाने वाले को नौकरी देती थी। लेकिन यहाँ पर यह शर्त थी कि जो सबसे अच्छी बिरयानी बना सकता है उसी को मुस्कान नौकरी देती थी। अब जीते मुस्कान की कमजोरी जान जाता है, वो ये कि उसे फिल्में देखना बहुत ही पसंद है और राजेश खन्ना उसका फेवरेट है और इसी वजह से जीते मुस्कान को फिल्मी ढंग से पटा लेता है। लेकिन इस चक्कर में मुस्कान जीते से प्यार कर बैठती है। लेकिन एक दिन मुस्कान को जीते की सारी सच्चाई पता चल जाती है। फिर जीते भी उसे अपनी सारी कहानी बता देता है कि वो कोई आतंकवादी नहीं है, बल्कि वो अपने बाप को लेने के लिए आया है और इस वजह से मुस्कान भी जीते का साथ देने के लिए तैयार हो जाती है। अब ईद वाले दिन हमीद इकबाल सभी कैदियों को बाहर लाता है, लेकिन इन कैदियों में तारा सिंह नहीं था। ये देखकर जीते बहुत ही दुखी हो जाता है, लेकिन बाद में उसे पता चलता है कि एक कैदी है जो अंडर जेल में है, जिसने काफी उत्पात मचा रखा है। इसीलिए जीते उसी को तारा सिंह मानकर उसे छुड़ाने के वास्ते जेल में पहुंच जाता है और वहां जाकर जीते को पता चलता है कि वो तारा सिंह नहीं है बल्कि कोई और है और इसी चक्कर में जीते वहां पर पकड़ा जाता है। फिर हामिद जीते की ढंग से कुटाई करता है और जीते से कहता है कि तेरा बाप तो यहाँ नहीं है, लेकिन तू यहाँ है, इसीलिए उसे भी यहीं आना पड़ेगा। और इस बात पर जीते उससे कहता है कि अगर मेरा बाप यहाँ आ गया और उसने ये मेरी हालत देख ली तो वो तेरे इतने चिथड़े करेगा, इतने चिथड़े करेगा कि पूरा पाकिस्तान नहीं गिन पाएगा। अब तारा सिंह को दिखाया जाता है जो वापस अपने घर आ चुका था, जो बताता है कि जंग के दौरान वो बेहोश हो गया था और नदी के रास्ते वो कहीं दूर निकल गया था और वहीं के कुछ लोगों ने उसकी मदद की थी। फिर होश में आने में काफी दिन लग गए। अब सकीना तारा सिंह को बताती है कि जीते पाकिस्तान में है और ये सुनकर तारा सिंह काफी गुस्सा हो जाता है, क्योंकि वो जानता था कि अगर वो पकड़ा गया तो उसके साथ क्या होने वाला है। इसलिए तारा सिंह अपने बेटे को लेने के लिए फिर से पाकिस्तान चला जाता है। अब जैसे ही तारा सिंह लाहौर में घुसता है तो वो देखता है कि यहाँ का तो माहौल ही कुछ और है, जहाँ पर हिंदुस्तान मुर्दाबाद के नारे लगाए जा रहे थे और यहीं पर हामिद इकबाल ने जीते को पब्लिक के सामने रख दिया था और हामिद अपने हरामीपन से ये साबित कर देता है कि जीते एक आतंकवादी है, जिसकी वजह से वहाँ की जनता भी हामिद की ओर हो जाती है और अब वो सभी चाहते हैं कि जीते को फांसी ही होनी चाहिए।
इसके बाद हामिद जीते से उसकी आखिरी ख्वाहिश पूछता है और यहीं पर एंट्री होती है तारा सिंह की, जो हामिद से कहता है कि तू चाहता था कि मैं यहाँ पर आऊं, लेकिन मेरे बेटे को छोड़ दे, पर हामिद नहीं मानता और इस्लाम के बारे में बताने लगता है। फिर तारा सिंह उससे कहता है कि अगर यहाँ के लोगों को दोबारा मौका मिले ना हिंदुस्तान में बसने का, तो आधे से ज़्यादा पाकिस्तान खाली हो जाएगा और तुम्हें भीख भी नहीं मिलेगी। इतना सुनने पर हामिद गुस्सा हो जाता है और बाप बेटे दोनों को मारने का हुक्म दे देता है। लेकिन तारा सिंह भी गुस्सा हो जाता है और सभी की कुटाई करते हुए ये दोनों वहां से निकल जाते हैं। लेकिन अब पाकिस्तान की पूरी आर्मी इन दोनों के पीछे कुत्ते की तरह लगी हुई थी। अब तारा सिंह बौखला जाता है और फिर वहीं पर पड़े हुए एक हथौड़े को उठा लेता है और ताबड़तोड़ तुड़ाई करना शुरू कर देता है। और तारा सिंह के इतने गुस्से को देख वहां से कई लोग भाग जाते हैं। दूसरी ओर जीते को कुछ लोग पकड़ लेते हैं, लेकिन जीते उनसे लड़ते हुए वहां से भाग निकलता है, पर वो अपने पिता से दूर हो चुका था। अब तारा सिंह को लगता है कि जीते को फिर से पकड़ लिया गया है, इसलिए तारा सिंह उसे हर जगह जाकर ढूंढने लगता है। दूसरी ओर हामिद ने मुस्कान और उसके घर वालों को पकड़ लिया था और उन्हें गन पॉइंट पर रखकर उनके द्वारा जीते के बारे में उल्टी सीधी अफवाहें उड़वा दी जाती हैं और एक कागज पर मुस्कान के साइन भी करवा लिए जाते हैं। इसलिए अब बाप बेटा दोनों पाकिस्तान में वांटेड की लिस्ट में आ चुके थे, लेकिन मुस्कान के घर वाले चाहते थे कि जीते और मुस्कान दोनों एक हो जाएं, इसीलिए वो जीते और तारा सिंह की मदद भी करते हैं, क्योंकि वो जान गए थे कि तारा सिंह अपनी जगह सही है। इसीलिए मुस्कान के घर वाले मुस्कान के साथ तारा सिंह और जीते को खुफिया रास्ते के जरिए हिंदुस्तान वापस भेजने का प्लान बना लेते हैं। लेकिन इस बारे में हामिद इकबाल को पता चल जाता है, जिससे वो जीते और तारा सिंह को पकड़ने में कामयाब हो जाता है और उनको बॉर्डर के पास ले जाकर उनकी ढंग से धुनाई करता है। इसके बाद हामिद तलवार के जोर पर तारा सिंह से हिंदुस्तान मुर्दाबाद बोलने के लिए कहता है। फिर तारा सिंह कहता है कि अगर ये बात मैं कह भी दूं तब भी हमारा हिंदुस्तान आज़ाद रहेगा और तुम सारे पाकिस्तानी मिलकर भी हिंदुस्तान मुर्दाबाद के नारे भी लगाओगे ना, तब भी ये बात केवल बॉर्डर तक ही पहुंचेगी। लेकिन अगर सभी हिंदुस्तानियों ने मिलकर हिंदुस्तान जिंदाबाद के नारे लगा दिए तो पूरा पाकिस्तान फट जाएगा। इसके बाद हमीद गुस्सा हो जाता है और सभी को मारना चाहता था, लेकिन तभी तारा सिंह अपने गदर वाले मूड में आ जाता है और सभी की कुटाई करना शुरू कर देता है। क्योंकि यहाँ पर तारा सिंह पूरी आर्मी के बराबर था, इसलिए वो सभी से भिड़ जाता है और फिर एक तोप के टैंक में सवार होकर सभी हिंदुस्तान की ओर बढ़ने लगते हैं। और फिर तारा सिंह हामिद के काफी लोगों को मारते हुए आगे बढ़ता जाता है, लेकिन थोड़ी देर बाद हामिद उन्हें पकड़ लेता है, लेकिन उसे पता चलता है कि वो सब तो इंडिया में पहुंच चुके हैं, इसलिए अब वो कुछ भी नहीं कर सकता था, क्योंकि कर्नल रावत पहले से ही उन सब का वहां पर इंतजार कर रहे थे, जो अपनी पूरी फौज के साथ वहां पर आया हुआ था।
अब कर्नल हामिद से कहता है कि मुझे तुझसे कोई लेना देना नहीं है, जो कुछ करेगा वो तारा सिंह ही करेगा। अब तारा सिंह हामिद को काफी देर तक भगवत गीता और कुरान के बारे में बताता है और फिर गीता और कुरान में से किसी एक को चुनने के लिए कहता है और हामिद अपनी जान बचाने के लिए वो गीता को चुन लेता है। फिर तारा सिंह कहता है कि तू दोनों को चुन सकता था और ये इस बात का सबूत है कि तू कभी भी सुधर नहीं सकता। फिर तारा सिंह उसे जिंदा छोड़ देता है, लेकिन हामिद अभी भी अपनी हरकतों से बाज नहीं आता है। वो पीछे से उन पर हमला करने वाला था, लेकिन उसके वार करने से पहले ही रावत के सोल्जर हामिद इकबाल को मार गिराते हैं और आखिर में पाकिस्तानी सैनिक भी हामिद इकबाल को गोली मार देते हैं, क्योंकि वो भी जान गए थे कि हामिद इकबाल एक नीच आदमी है। तो इस तरह से दोस्तों ये फिल्म यहीं पर समाप्त हो जाती है। दोस्तों गदर फिल्म के पहले भाग में सकीना हिंदुस्तान आई थी, लेकिन इस बार पाकिस्तान से मुस्कान बहू के रूप में हिंदुस्तान आई है और यही वजह है इन दोनों पार्ट के हिट होने की। और दोस्तों बहुत ज़्यादा उम्मीदें हैं कि इस फिल्म का अगला भाग भी आपको देखने को मिल जाए, क्योंकि आजकल फिल्में तो वैसे हिट होती नहीं, इसीलिए हिट फिल्मों के ही रीमेक या उनकी कहानियों में काट छांट करके ही उनके दूसरे भाग बनाए जाते हैं। अब दोस्तों फिल्मों से जुड़े मैं आपसे कुछ सवाल पूछूंगा जिनके आप जवाब दे सकते हैं। पहला सवाल, क्या इस तरह कोई अकेला बंदा पाकिस्तान जाकर किसी को जेल से छुड़ाकर ला सकता है? दूसरा सवाल, क्या अमरीश पुरी की तरह ही मनीष वाधवा यानी हामिद इकबाल ने दुश्मनी के रोल को सही से निभाया है? और तीसरा सवाल, क्या आपको नहीं लगता कि इस तरह की फिल्मों को बनाकर लोगों की भावनाओं से खेलकर ये केवल पैसे कमाने का एक तरीका है? दोस्तों जो कुछ भी आपको इन सवालों के बारे में कहना है comment करके जरूर बताइएगा। दोस्तों यदि आपको और भी फिल्मों की कहानियों को सुनना हो या फिर ऐसे ही आने वाली फिल्मों की नोटिफिकेशन आपको चाहिए तो आपको इससे बेहतर चैनल नहीं मिलेगा। मैं आपसे निवेदन करता हूँ इस चैनल को सब्सक्राइब करने का और घंटे के आइकन को जरूर दबा देना ताकि जैसे ही मैं video अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो दोस्तों हम मिलेंगे किसी नई फिल्म की नई कहानी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, शब्बा खैर।